क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की चर्चा करने से पहले हम कुछ बेसिक चीजों की जानकारी लेंगे प्यारे बच्चों, वो हमने पिछले वाले वीडियो में भी बात किया है, आज भी बात करेंगे। ध्यान से देखिएगा, बोहर भैया ने क्या बताया था। बोर ने बता दिया कि जब इलेक्ट्रॉन जो होता है, इलेक्ट्रॉन सभी कक्षाओं में चक्कर नहीं लगाता, इलेक्ट्रॉन केवल अपनी अनुमत कक्षाओं में, एक निश्चित कक्षाओं में क्या करता है, चक्कर लगाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन की मूल अवस्था कहते हैं। जिसकी जिसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन की क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, मूल अवस्था कहते हैं। अब वहां पर यह बात भी बोले थे बोर ने कि जब इलेक्ट्रॉन अपनी निश्चित कक्षा में चक्कर लगा रहा होता है तो न तो वो ऊर्जा का हानि करता है, अर्थात कहने का मतलब है कि वो चक्कर लगाने के दौरान अपना ऊर्जा वो नष्ट नहीं करता, ये उन्होंने बताया था। परंतु एक बात और उन्होंने बोला था कि जब इलेक्ट्रॉन अपनी निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाता है तो अगर आप बाहर से उसके साथ छेड़खानी करोगे, बाहर से उसे ऊर्जा दोगे, बाहर से अगर उसे आप ऊर्जा देंगे तो वो ऊर्जा को ग्रहण करके, अब बाहर से ऊर्जा आप कैसे देंगे, जैसे हमने नाभिक को, हमने परमाणु को गर्म करना स्टार्ट कर दिया, हमने परमाणु के ऊपर कोई विद्युत चुंबकीय तरंग आपतित करा दिए, तब इलेक्ट्रॉन ऊर्जा ग्रहण करेगा और ऊर्जा ग्रहण करने के बाद अपनी कक्षा को छोड़कर दूसरे कक्षा में जंप कर जाता है। अपनी कक्षा को छोड़कर दूसरी कक्षा में क्या करता है, कूद लगा लेता है, दूसरी कक्षा में छलांग लगा लेता है। तो प्यारे बच्चों, अब जब इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा को छोड़कर दूसरे कक्षा में जाता है तो जिस कक्षा में जाता है उसे हम कहते हैं उत्तेजित अवस्था, उत्तेजित अवस्था, ठीक। और वहां जाता है इलेक्ट्रॉन, वहां जाने के बाद उसको पता चलता है यहां तो हम सेफ है ही नहीं, यहां पर हम स्थिर है ही नहीं, तो इलेक्ट्रॉन तुरंत कम से कम समय, मतलब वहां दस घाते माइनस आठ सेकंड तक रुकता है और फिर इलेक्ट्रॉन जिस कक्षा से गया रहता है उसी कक्षा में वापस लौट आता है प्यारे बच्चों, और जितना ऊर्जा लेके गया रहता है उतना ऊर्जा पुनः दोबारा आपको उत्सर्जित कर देता है लौटते वक्त। तो इन्हीं सबको हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, जब इलेक्ट्रॉन जाता है, इलेक्ट्रॉन अपने निम्न अवस्था से, इलेक्ट्रॉन अपनी निम्न अवस्था या अपनी मूल अवस्था से उत्तेजित अवस्था में जाता है तो इसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, अवशोषण कहते हैं। क्या कहते हैं, अवशोषण, यानी वो ऊर्जा को क्या करता है, अवशोषित करता है। और जब किसी ऊंचे ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में आता है तो इसे हम क्या कहते हैं, उत्सर्जन। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, उत्सर्जन। आइए हम पहले रफली समझते तब आएंगे स्पेक्ट्रम के बारे में। जैसे हमने क्या कह दिया कि ये कोई क्या हो गया प्यारे बच्चों, नाभिक हो गई, ये कोई क्या हो गई, नाभिक। थोड़ा सा इसको हम एक किनारे बनाते हैं तब अच्छा लगेगा। देखिए ध्यान से देखिएगा, हमने क्या कहा कि ये कोई क्या हो गई, नाभिक हो गई, और ये नाभिक की पहली कोई कक्षा हो गई जिसे हम n बराबर वन से व्यक्त कर दे रहे हैं। ध्यान समझिएगा। अब यहां पर कोई एक क्या है, इलेक्ट्रॉन है, यहां पर क्या है, कोई एक इलेक्ट्रॉन है।
यहां पर कोई एक क्या है, इलेक्ट्रॉन है, यानी ये कोई नाभिक हो गया। नाभिक के पहले कक्षा में ये इलेक्ट्रॉन ऐसे वृत्ताकार कक्षा में क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। बिना ऊर्जा को खोए इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षा में चक्कर लगाता है। परंतु जब हम इसके साथ क्या करते हैं, खुरापात करते हैं, अर्थात भैया इनको हम बाहर से ऊर्जा आरोपित करते हैं। मान लेते हैं प्यारे बच्चों की बाहर से हमने इनके ऊपर वैद्युत चुंबकीय तरंग आरोपित कर दिया, बाहर से हम लोगों ने इनके ऊपर वैद्युत चुंबकीय तरंगे लगा दिया। अब बताओ, जैसे ही इलेक्ट्रॉन पे वैद्युत चुंबकीय तरंग गिरेगी ना, तो इलेक्ट्रॉन वैद्युत चुंबकीय तरंगों से ऊर्जा प्राप्त कर लेता है। अब कहां से? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है प्यारे बच्चों की जो वैद्युत चुंबकीय तरंग होता है, वैद्युत चुंबकीय तरंग में जो ऊर्जा होती है, वैद्युत चुंबकीय तरंग में प्यारे बच्चों फोटानों के रूप में ऊर्जा पाई जाती है। किसके रूप में पाई जाती है? फोटानों बंडलों के रूप में पाई जाती है, जिसकी प्रत्येक की ऊर्जा क्या होती है, एच न्यू होती है। क्या होती है? H nu. तो भैया जब ये वैद्युत चुंबकीय तरंग किसी इलेक्ट्रॉन पर गिरता है तो इलेक्ट्रॉन इनसे ऊर्जा ग्रहण करता है, और इलेक्ट्रॉन ऊर्जा ग्रहण करने के बाद ये जो है अपनी एक इस मूल अवस्था को छोड़कर दूसरे कक्षा में क्या कर जाते हैं, चले जाते हैं। दूसरे कक्षा में क्या कर क्या होते हैं, ये चले जाते हैं। तो ध्यान से समझिएगा, जब इलेक्ट्रॉन मूल अवस्था से किसी उत्तेजित अवस्था में जाता, मतलब किसी उच्च अवस्था में जाता है, तो वहां कौन सी घटना घटित होती है? वहां अवशोषण की घटना घटित होती है। किसकी घटना घटित होती है प्यारे बच्चों? अवशोषण। यानी वहां इलेक्ट्रॉन क्या करता है जानते हैं? ऊर्जा को अवशोषित करता है। परंतु यहां काफी कम समय तक रहता है, क्योंकि यहां पता है कि इलेक्ट्रॉन को मैं यहां पर स्थिर नहीं हूं, ज्यादा देर तक यहां रहने वाला नहीं हूं, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन होता है पुनः जो है कुछ समय बाद दस घाते माइनस आठ सेकंड बाद इलेक्ट्रॉन फिर से अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। और इस प्रोसेस को जब इलेक्ट्रॉन किसी ऊंचे ऊर्जा स्तर से अपने मूल अवस्था में आता है तो उस समय इलेक्ट्रॉन क्या करता है? उत्सर्जन करता है। क्या करता है प्यारे बच्चों? उत्सर्जन करता है। ध्यान से देखिएगा, इलेक्ट्रॉन क्या करता है? उत्सर्जन करता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? क्या आपकी इतनी बातें क्लियर हो गई प्यारे बच्चों कि जब हम इलेक्ट्रॉन को बाहर से ऊर्जा देंगे तो वो अपनी मूल अवस्था को छोड़कर उच्च अवस्था में पहुंच जाता है, जिसे हम उत्तेजित अवस्था कहते हैं प्यारे बच्चों। हम मान लेते हैं कि ये मानते हैं कि ये इनकी पहली कक्षा थी और इनकी ये कौन सी कक्षा है, दूसरी, मतलब ये पहली कक्षा, ये कोई दूसरी कक्षा हो गई। ध्यान से समझिएगा। अब मैंने आपसे पूछा या कोई पूछ लिया प्यारे बच्चों कि इस इलेक्ट्रॉन को मैं कितनी ऊर्जा दे दूं, इस इलेक्ट्रॉन को मैं कितनी ऊर्जा दे दूं कि ये इलेक्ट्रॉन इस कक्षा को छोड़कर उस कक्षा में चले जाए, दूसरे कक्षा में चले जाए। तो प्यारे बच्चों बहुत ही छोटा सा, बहुत ही आसान सवाल है, आसान जवाब भी होगा इसका प्यारे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। हमने कहा कि इलेक्ट्रॉन को यहां से यहां तक जाने में कितनी ऊर्जा देनी पड़ेगी।
तो प्या ध्यान, यही इसका जवाब है कि इनके और इनके, इनके और इनके ऊर्जा का अंतर, प्यारे बच्चों यहां मान लेते हैं इनकी ऊर्जा E1 है और इनका क्या है E2 है, तो इन दोनों के ऊर्जाओं के अंतर के बराबर, इन दोनों के ऊर्जाओं के अंतर के बराबर अगर हम क्या कर दें, इस इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा दे दें, तो इलेक्ट्रॉन इस कक्षा को छोड़कर दूसरे कक्षा में क्या होगा, चला जाएगा। बात समझे आप, इतनी बात समझे नहीं? अर्थात ये जो एच न्यू ऊर्जा इसको मिल रही है, अगर ये एच न्यू ऊर्जा इस ऊर्जा अंतराल के क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, ऊर्जा अंतरों के इक्वल हो जाए, तो ये इलेक्ट्रॉन फटाक से अपनी दूसरी कक्षा में क्या हो जाएगा, पहुंच जाएगा। क्या इतनी बात आप समझे? तो आइए प्यारे बच्चों, अब हम वही ज्ञात करेंगे कि किसी भी एनवे एक कक्षा से दूसरे कक्षा में जाने के लिए, किसी भी एक कक्षा से दूसरे कक्षा में जाने के लिए कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब वही हम लोग ज्ञात करने चल रहे हैं। क्या आप इतनी बात आप समझे? इतनी बात आप समझे कि नहीं समझे? एक बार आप फिर से रिपीट कर लो। बोहर ने क्या बताया कि भैया इलेक्ट्रॉन जो है ना वो अपने एक निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाते रहते हैं, परंतु खास बात यह है कि अपने ये ऊर्जा को नष्ट नहीं करते हैं। ठीक, जब ऊर्जा को नष्ट नहीं करते तो भाई कक्षा की ऊर्जा से चक्कर लगा रहे हैं, इतनी बात तो क्लियर हो रही। फिर बोहर ने एक बात और बता दिया कि भाई जब आप बाहर से इनके ऊपर वैद्युत चुंबकीय तरंग आपतित कराओगे या बाहर से इनके ऊपर किसी भी प्रकार का ऊर्जा डालोगे तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, बाहर से ऊर्जा ग्रहण करेगा, अपनी मूल वाली कक्षा को छोड़कर, अपनी कक्षा को छोड़कर दूसरी कक्षा में चला जाएगा। अपनी कक्षा को छोड़कर दूसरे कक्षा में जाते समय ये आपसे ऊर्जा लेता है, अर्थात अवशोषण की घटना होती है। और जब दूसरे कक्षा से यानी उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में लौटता है तो उतने ऊर्जा का क्या कर देता है, उत्सर्जन कर देता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? अब आइए हम उसके लिए व्यंजक ज्ञात करते हैं। ध्यान से समझिएगा, बहुत ही सरल फार्मूला है। हम जानते हैं किसी भी यनवे कक्षा की, किसी भी परमाणु के या परमाणु की यनवे कक्षा की जो ऊर्जा होती है वो होती है माइनस तेरह दशमलव छह जेड स्क्वायर बटे क्या होता है, एन स्क्वायर। ये बात आपको समझ में आई। हम एन क्या होता है, E N equal to minus तेरह दशमलव छह बटे मैंने क्या बताया था, माइनस तेरह दशमलव छह बटे हमने क्या बताया था प्यारे बच्चों, एन स्क्वायर, ठीक, और यहाँ इंटू क्या होता है, जेड स्क्वायर। यही होता है किसी भी कक्षा के या एनवी कक्षा की जो ऊर्जा होती है, फार्मूला होता है। अब इसी फार्मूले से हम निकालेंगे इनका मान, इनका मान ध्यान से देखिएगा। हमने क्या कहा कि ये इलेक्ट्रॉन इस कक्षा से इस कक्षा में तब जाएगा जब E2 two minus E one equal to क्या हो जाए, एच न्यू हो जाए। तो चलिए उन्हीं को हम पकड़ते हैं। तो क्या हो जाएगा, एच न्यू बराबर E to minus क्या हो जाएगा, ई वन हो जाएगा। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई?
अब हम क्या करते हैं, E2 की वैल्यू यहां रखेंगे, E2 की वैल्यू अर्थात दूसरे कक्षा की ऊर्जा, तो दूसरे कक्षा की ऊर्जा क्या हो जाएगी, यहां ध्यान देखिए, माइनस तेरह दशमलव छह जेड स्क्वायर पूरे के बटे क्या हो जाएगा एन, यहाँ एन स्क्वायर तो है परंतु किसका, टू का, यानी दूसरे कक्षा की एन टू स्क्वायर माइनस, ये फार्मूले वाला माइनस है। अब E one, E one के लिए फिर से माइनस लगेगा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, माइनस तेरह दशमलव छह बटे एन स्क्वायर, तो यहाँ एन नहीं बल्कि पहले कक्षा की बात है तो एन वन का स्क्वायर होगा, फिर क्या है जेड स्क्वायर। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? कहीं भी कोई समस्या? माइनस का गुना माइनस से कर देंगे तो प्लस हो जाएगा, माइनस तेरह दशमलव छह जेड स्क्वायर पूरे के बटे क्या आ जाएगा एन टू का स्क्वायर, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तेरह दशमलव छह बटे एन वन का स्क्वायर एन टू क्या हो गया जेड स्क्वायर। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई? इतनी बात आपकी क्लियर हुई। अब हम जो एच न्यू को छोड़ते आ रहे हैं उनको नोट कर लेते हैं। न्यू, अब न्यू इक्वल टू होता है C upon lambda, nu equal to होता है सी अपान लैम्डा, क्या हम यहां रख सकते हैं? बिल्कुल। तो एच सी अपान क्या हो जाएगा लैम्डा हो जाएगा। अब ध्यान से देखिए, मुझे केवल यहाँ वन अपान लैम्डा चाहिए, बाकी सबको इधर, तो ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, ये इधर गुणा में है, इधर जाएंगे तो क्या हो जाएंगे भाग में, ये इधर गुणा में है, इधर जाएंगे क्या हो जाएंगे भाग में, तो यहाँ one upon lambda equal to, ध्यान से, या एक मिनट आपका और स्टेप सरल कर रहा हूं, यहाँ एच सी को बाहर कर, अब और सही हो जाएगा। देखो दोनों में कॉमन क्या है प्यारे बच्चों, तेरह दशमलव छह और जेड स्क्वायर दोनों में कॉमन है, तो तेरह दशमलव छह जेड स्क्वायर कॉमन लिए, तो ध्यान से देखना, अब पहले हम प्लस वाला लिख रहे हैं फिर बाद में माइनस वाला लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा वहां एक बटे एन वन का स्क्वायर, फिर माइनस वाला लिख दे रहे हैं एक बटे एन टू का स्क्वायर। ठीक, इतनी बात आपकी क्लियर हुई। अब ध्यान से देखिएगा, अब यहां पर क्या होता है प्यारे बच्चों कि ये सब गुना में है तो इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, one upon lambda equal to तेरह दशमलव छह जेड स्क्वायर, ये इधर आ गया तो बटे क्या हो गया एच सी, और उधर क्या बच गया एक बटे एन वन का स्क्वायर, फिर उसके बाद माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? क्या इतनी बात क्लियर हो गई? हो गई ना? अब ध्यान से देखिएगा, हमने क्या कहा कि एच की वैल्यू हम जानते हैं, सी की वैल्यू जानते हैं, तो तेरह दशमलव छह गुणे, ध्यान से देखिएगा, तेरह दशमलव छह बटे एच का मान छह दशमलव छह दो गुणे दस घाते माइनस चौंतीस, सी का मान तीन गुणे दस घाते आठ, ठीक, और ये आपका जेड स्क्वायर पड़ा रहेगा, यहाँ एक बटे एन वन का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? अब आगे ध्यान से देखिए, अब जब आप इन सभी को हल करोगे प्यारे बच्चों, इन टोटल को हल करोगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, ध्यान से देखना। आप इसको हल करके जरूर बताइएगा। इसको जब आप हल करोगे प्यारे बच्चों ना, इनको जब आप हल करोगे प्यारे बच्चों तो आएगा एक दशमलव जीरो नौ सात। कितना आएगा? एक दशमलव जीरो नौ गुणे दस घाते माइनस सात। इन सबको हल करेंगे और साथ में क्या है, जेड स्क्वायर एक बटे एन वन का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? यदि यहाँ हाइड्रोजन की बात हो रही है तो हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है प्यारे बच्चों? एक होता है। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? एक होता है। तो यहाँ जेड की भी वैल्यू एक हो जाएगी। तो जब जेड की वैल्यू एक हो जाएगी तो यहाँ जेड स्क्वायर का भी एक, एक कवर करोगे, कोई मतलब नहीं। अब प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, अब आपका जो लास्ट व्यंजक हम लिखने वाले हैं वो यही है, one upon lambda equal to कितना है प्यारे बच्चों, एक दशमलव जीरो, कितना है एक दशमलव जीरो नौ गुणित दस घाते माइनस सात, ठीक, जेड का मान तो एक हो ही गया है। फिर कितना है एक बटे एन वन का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? अब इसे हम रिडबर्ग नियतांक कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? रिडबर्ग नियतांक, जिसे हम कैपिटल आर से व्यक्त करते हैं। तो one upon lambda equal to क्या आ जाएगा, आर, फिर कोष्टक में वन अपान एन वन का square minus one upon N two का स्क्वायर। ये रहा प्यारे बच्चों आपका मेन फार्मूला। यानी कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि जो भी जब कोई इलेक्ट्रॉन यहां से इस कक्षा में जाएगा, यानी पहले कक्षा से दूसरे कक्षा में जाता है और दूसरे कक्षा से पहले कक्षा में लौटता है, तो उस समय इलेक्ट्रॉनों के द्वारा जो उत्सर्जित विकिरण होंगी, जो उत्सर्जित विकिरण होंगी प्यारे बच्चों, उनका जो तरंगदैर्घ्य है उनके लिए हमने व्यंजक प्राप्त कर लिया है प्यारे बच्चों। अब इसी फार्मूले से हम हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की सारी किस्से की बात करने वाले प्यारे बच्चों। आप सबसे पहले इसको आप क्या कर लीजिए, चाहे छाप लीजिए, चाहे नोट कर लीजिए, चाहे आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। हाँ प्यारे बच्चों, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको अगर कहीं भी डाउट। तो गाइस जो हमारी नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारी हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। तो ध्यान से समझिएगा प्यारे बच्चों, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को समझाने के लिए हमने आपको जो है सबसे पहले ही सारी चीजें बना लिया है। बनाने का कारण यह है प्यारे बच्चों कि आपको यहां से अगर हमने बनाया है तो आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से मैं समझा सकता हूं प्यारे बच्चों।
लाइन टू लाइन हर एक चीज क्लियर करके जाएंगे, ध्यान से देखना। यहां पर क्या होता है कि सबसे पहले हम समझेंगे कि आखिर लाइमन श्रेणी किसे कहते हैं, बामर श्रेणी किसे कहते हैं, पाश्चन श्रेणी किसे कहते हैं, ब्रैकेट श्रेणी किसे कहते हैं और फुंड श्रेणी किसे कहते हैं। और यहां से पूछे जाने वाले प्रश्न कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं प्यारे बच्चों, वो भी हम चर्चा करेंगे, आपको उस प्रश्नों को भी बताएंगे अंत में। ध्यान से देखिएगा। हमने क्या कहा कि अगर मुझे लाइमन श्रेणी समझना है तो क्या होता है लाइमन श्रेणी। अभी हमने सारी चीजें समझ के आया है कि जब इलेक्ट्रॉन, जब किसी भी इलेक्ट्रॉन को बाहर से ऊर्जा देते हैं, मूल अवस्था में, मूल अवस्था में रहने वाले इलेक्ट्रॉन को जब हम बाहर से क्या करते हैं, ऊर्जा देते हैं, तो ये ऊर्जा को ग्रहण करके किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर पे क्या कर सकता है, छलांग लगा सकता है, किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर पे कूद लगा सकता है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? इतनी बात बोहर ने बताया। परंतु वहां ज्यादा देर तक रहता नहीं और ज्यादा देर न रहने के कारण ये पुनः अपनी मूल अवस्था में आता है। मूल अवस्था में लौटते वक्त, मूल अवस्था में लौटते वक्त ये विकिरण उत्सर्जित करता है। वो विकिरण जो उत्सर्जित करता है प्यारे बच्चों, उनकी एक श्रृंखला बन जाती है, उनकी एक लिस्ट, उनकी एक श्रृंखला तैयार हो जाती है प्यारे बच्चों, उन्हें हम क्या कहते हैं, श्रेणी कहते हैं। आइए हम ध्यान से देखते हैं कि यहां पर सबसे पहला क्या होता है। ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, जब कोई भी जो इलेक्ट्रॉन होता है वो किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, चाहे दूसरे से, चाहे तीसरे से, चाहे चौथे से, चाहे पांचवें से, चाहे छठवें से, चाहे अनंत से, मतलब कहने का मतलब है कि जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से पहले कक्षा में यानी निम्नतम अवस्था यानी मूल अवस्था में कूद लगाता है, मूल अवस्था में कूदता है, तो जो विकिरण उत्सर्जित होती है वो किस श्रेणी के अंतर्गत आती है, लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या इस बात से आप सहमत हैं? एक बार मैं फिर से बता रहा हूं, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, जब कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, यानी कहने का मतलब है चाहे सातवां हो, चाहे छठवां हो, चाहे पांचवां हो, चाहे चौथा हो, चाहे तीसरा हो, चाहे दूसरा, ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, हमने क्या बताया कि जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी एक इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर, मतलब चाहे हमारा अनंत हो चाहे सातवां हो, देखिए यहां अनंत से भी कूदा है, सातवें से भी कूदा है, छठवें से भी, पांचवें से, चौथे से, तीसरे से, दूसरे, मतलब कहने का मतलब है यार कि इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से अगर कूद रहा है, अगर वो पहले कक्षा में कूदता है तो पहले कक्षा में कूदने पर जो भी विकिरण उत्सर्जित होती है वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या इतनी बात आप समझे? अब ध्यान से समझना, जो लाइमन श्रेणी होती है वो लाइमन श्रेणी की जो तरह विकिरण होते हैं, इनकी जो विकिरणें होती हैं प्यारे बच्चों, वो पराबैंगनी भाग में आता है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में पराबैंगनी भाग के अंतर्गत आता है, पराबैंगनी भागों में आता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? तो आइए प्यारे बच्चों, हम इसके लिए ये तरंग दैर्घ्य यानी जो तरंग दैर्घ्य है उसका व्यंजक निकालेंगे। जो ये विकिरणें उत्सर्जित हुई हैं, विकिरणों का क्या निकालेंगे, तरंग दैर्घ्य निकालेंगे। तो लाइमन श्रेणी के लिए सबसे पहले आप बताओ प्यारे बच्चों, लाइमन श्रेणी आपका क्लियर हुआ? लाइमन श्रेणी क्या कहता है कि जब कोई भी हाइड्रोजन परमाणु का इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से पहले ऊंचे पहले ऊर्जा स्तर में कूदता है, पहले ऊर्जा स्तर में छलांग लगाता है, तो जो विकिरण उत्सर्जित होती हैं, जो किरणें उत्सर्जित होती हैं, वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। एक परिभाषा मैं लिख दे रहा हूं प्यारे बच्चों, और बाकी सभी परिभाषा को मैं समझा दूंगा, आप उसी को आधारभूत बनाकर लिख सकते हैं। ठीक, तो लाइमन श्रेणी की परिभाषा हम लिख रहे हैं। हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन या कोई इलेक्ट्रॉन किसी ऊंचे ऊर्जा स्तर से किसी ऊंचे ऊर्जा स्तर से पहले ऊर्जा स्तर में पहले ऊर्जा स्तर में संक्रमण करता है, मतलब कूदता है, छलांग लगाता है, संक्रमण करता है, तो उत्सर्जित होने वाली विकिरणें तो उत्सर्जित होने वाली विकिरणें होने वाली विकिरण या विकिरणें लाइमन श्रेणी कहलाती हैं या लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। उत्सर्जित होने वाली विकिरणें लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है, लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती है। ठीक, चलिए अब हमने ये आपको बता ही दिया है प्यारे बच्चों कि जो ये पर ये किस भाग में आती है? विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के पराबैंगनी भाग में आती है। अब इसके लिए हम जो तरंग दैर्घ्य का व्यंजक लिखते हैं प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना, केवल आपको इसी फार्मूले से इसका हम लाइमन श्रेणी का जो तरंग दैर्घ्य का व्यंजक है बिल्कुल हम उसको ज्ञात कर लेंगे। ध्यान से देखना, जो ये N1 होता है, ये N1 क्या होता है प्यारे बच्चों? N1 होता है कि जिसमें इलेक्ट्रॉन कूद रहा है, जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है वो आपका N1 होता है। और N2 होता है जिस कक्षा से इलेक्ट्रॉन कूद रहा है, यानी जिसमें कूदोगे वो N1 होगा और जहां से कूदोगे वो N2 होगा। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, बस ये ध्यान से, ये जो N1 है मैं यहां लिख दे रहा हूं प्यारे बच्चों, जो N1 है ना, ये N1 क्या बताता है कि जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूदता है, जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन, जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है, क्या कर रहा है प्यारे बच्चों? कूद रहा है, वो क्या है? कूद रहा है, वो N1 होता है। वो क्या होता है? N1। यानी N1 जो होगा वो क्या होगा प्यारे बच्चों, देखिए यहाँ थोड़ा सा N1 फिर से मैं बना दे रहा हूं, जैसे कि आपको एकदम डाउट जरा सा भी ना हो, ये N1 हो गया। और N2 क्या होता है? N2 वो कक्षा होती है प्यारे बच्चों कि जिस कक्षा से इलेक्ट्रॉन छलांग लगाता है, बस इस बात को ध्यान देना। तो यहां देखो N1 के स्थान पे तो आपका पहली कक्षा है ना यार, क्योंकि सारे इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में कूदे हैं, किस कक्षा में कूदे हैं भैया? पहले कक्षा में कूदे हैं ना। और कहां से कूद रहे हैं? इनफाइनाइट सात छह पांच चार दो, दो से, मतलब शुरुआत कहां से हुआ? दो से, दो से कूदना स्टार्ट हुए हैं। यानी N2 के स्थान पे हम क्या रख सकते हैं प्यारे बच्चों? दो तीन चार पांच छह सात डॉट डॉट डॉट। अब एक क्यों नहीं रखेंगे? अरे यार एक में हो ही हो, एक में से कहां से कूदोगे, एक में से कैसे कूदोगे भाई? कूदना है तो किसी ऊंचाई स्थल से कूदोगे ना। तो चलो अब लगाएंगे फार्मूला। चलो इसके लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक क्या हो जाएगा? एक बटे लैम्डा इक्वल टू ना, अब वहां आर आपका रिडबर्ग नियतांक है, फिर उसके बाद एक बटे कितना है एन वन स्क्वायर, ठीक। चलिए एक बटे एन वन, एन वन के स्थान पे क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों? एक आ जाएगा, एक बटे एक का स्क्वायर हो जाएगा माइनस, ठीक, एक बटे एन टू का स्क्वायर, किसका स्क्वायर? N two. अब यहीं पर एन टू की वैल्यू रखना है, एन टू की वैल्यू क्या हो जाएगी प्यारे बच्चों? जहां जो एन टू है वो क्या होगा भाई, दूसरे से कूदे हो, तीसरे से कूदे हो तो दो, फिर तीन भी कूदे हो, चार भी कूदे, पांच भी कूदे, छह भी कूदे, सात भी कूदे, डॉट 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 अंत तक, ठीक। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका जो ये लाइमन श्रेणी के लिए व्यंजक था वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आने वाली विकिरणों का जो तरंग दैर्घ्य का व्यंजक होता है वो आपके सामने है प्यारे बच्चों। अब आप यहां से इस पे आधारित जो आपका सवाल है वो आप लगा सकते हैं प्यारे बच्चों इस फार्मूले की मदद से। अब हम किसकी चर्चा करेंगे भाई? अब हम चर्चा करेंगे बामर श्रेणी की। किसकी चर्चा करेंगे? बामर श्रेणी की। कौन सी श्रेणी है?
तो प्यारे बच्चों अब बामर श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखना। जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी कक्षा से, किसी भी कक्षा से अगर दूसरे कक्षा में कूदता है तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं, जो उत्सर्जित विकिरण होती हैं, वो किस श्रेणी में आती है प्यारे बच्चों? बामर श्रेणी में आती है। क्या मैं बात जो बता रहा हूं समझ में आ रहा है प्यारे बच्चों? एक बार फिर से, जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर, चाहे सातवां हो, चाहे छठवां हो, चाहे पांचवां हो, चाहे चौथा हो, मतलब कहने का मतलब है कि जब इलेक्ट्रॉन भैया किसी भी ऊंचे स्थान से कूदेंगे और दूसरे स्थान पर कूद कर आएंगे, मतलब दूसरे कक्षा में आके कूदेंगे, तो वो कौन सी श्रेणी कहलाती है? बामर श्रेणी कहलाती है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? एक बात ध्यान से और समझ लेना कि जो बामर श्रेणी होती है वो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के दृश्य भाग में आती है। किस भाग में आती है प्यारे बच्चों? दृश्य भाग, याद रखना। अभी ये आपके लास्ट में मैं बताऊंगा कि प्यारे बच्चों आपके प्रश्न कैसे पूछते हैं एग्जाम में, यहां से तब आपको याद आएगा कि मैं जो सारी चीजें बता रहा हूं एग्जाम में आएगा नहीं आएगा। आएगा, बिल्कुल आएगा प्यारे बच्चों। पूरा ये यहां से यहां तक स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने के लिए भी पूछ सकता है, आपके बहुविकल्पी में भी एक एक नंबर का प्रश्न बन सकता है प्यारे बच्चों। और ये आपकी टॉपिक केमिस्ट्री में भी है, ये केमिस्ट्री में भी है, तो अच्छे से क्लियर कर लो अच्छे तरीके से प्यारे बच्चों। तो मैं एक बार बामर श्रेणी की परिभाषा फिर से बोल रहा हूं, जिनको लिखना हो लिख सकते हैं प्यारे बच्चों। जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में, दूसरे कक्षा में संक्रमण करता है, मतलब दूसरे कक्षा में छलांग लगाता है, तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं वो कौन सी श्रेणी में आती हैं? बामर श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। प्यारे बच्चों आप ऐसे ही डिफिनीशन लिखना है, केवल कहां क्या क्या बदलना जानने हैं। जहां पर आपने यहां लिखा होगा पहले ऊर्जा स्तर में, वहीं पर अब क्या कर देंगे, दूसरे ऊर्जा स्तर में संक्रमण कर जाएगा। किस, कौन से ऊर्जा स्तर में? दूसरे ऊर्जा स्तर में संक्रमण करेगा, तो कौन सा कौन सा श्रेणी आया जाएगा? बामर श्रेणी। बामर श्रेणी किस भाग में आता है? दृश्य भाग में आता है प्यारे बच्चों। तो आइए बामर श्रेणी के लिए व्यंजक प्राप्त करते हैं। अब ध्यान से देखना, हम उसी फार्मूले का मदद लेंगे। बामर श्रेणी के में उत्सर्जित होने वाले विकिरण का जो तरंगदैर्घ्य होगा वन बटे लैम्डा होगा बराबर, ठीक, आर रिडबर्ग नियतांक है। इस बार यहां एन वन, इस बार एन वन का मान क्या रखोगे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना। इस बार आप सारे कक्षा से कूदने वाले इलेक्ट्रॉन किसमें कूदे हैं? दो में। मैंने बोला था ना कि एन वन का मान वही रखेंगे जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है। तो बामर श्रेणी में इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में कूदता है? दूसरे कक्षा में कूदता है, तो एन वन का मान दो हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो यहाँ एक बटे क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर माइनस अब दूसरे में कूदना है तो दूसरे से कूदोगे नहीं, तीसरे से कूदोगे, चौथे से कूदोगे, तो भैया एक बटे यहाँ क्या हो जाएगा, एन टू का स्क्वायर। ध्यान से देखना, अब एन टू का मान क्या होगा, एन टू का मान होगा तीन, चार होगा, फिर पांच होगा, फिर छह होगा, डॉट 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 यहां तक। क्या आप इतनी बात समझे? यानी ये आपकी बामर श्रेणी के लिए क्या है, बामर श्रेणी के लिए जो तरंग दैर्ध्य का व्यंजक है वो ये है प्यारे बच्चों। यानी कहने का मतलब है कि जब भी आप किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से कूदोगे, दूसरे पे कूदोगे, तो जो विकिरण प्राप्त होती है वो बामर श्रेणी के अंतर्गत आती है। बामर श्रेणी किस भाग में आता है प्यारे बच्चों? बामर श्रेणी जो होता है, बामर श्रेणी जो होता है प्यारे बच्चों वो दृश्य भाग में आता है। किस भाग में आता है? दृश्य भाग में आता है। ठीक, चलिए तो आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम बात करेंगे अब पाश्चन श्रेणी का प्यारे बच्चों। चलिए ध्यान से देखते हैं अब पाश्चन श्रेणी क्या होता है। भाई पाश्चन श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखिएगा कि जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे कक्षा से किस कक्षा में कूदता है प्यारे बच्चों, तीसरे कक्षा में कूदता है। जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से, कोई भी ऊंचा ऊर्जा स्तर हो, और अगर वो तीसरे में कूद रहा है तो भैया तीसरे में कूदने वाले जो कूदने पर जो विकिरण उत्सर्जित होगी वो किस श्रेणी के अंतर्गत आती है प्यारे बच्चों, पाश्चन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या आप इतनी बात समझ पाए? यानी हम एक बार आपसे फिर से बोल रहे हैं कि जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन, कोई भी इलेक्ट्रॉन ऊंचे कक्षा से, चाहे ऊंचा कक्षा चाहे जो भी हो, तीन से ज्यादा होना चाहिए, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, चाहे जो भी कक्षा हो, परंतु अगर कूद के आप तीसरे पे आ रहे हो तो जो विकिरण उत्सर्जित होती है वो किस श्रेणी के अंतर्गत आती है प्यारे बच्चों, पाश्चन श्रेणी के अंतर्गत आती है। क्या आपकी इतनी बात क्लियर हो गई? तो अब हम पाश्चन श्रेणी के लिए तरंग दैर्ध्य का व्यंजक लिखेंगे। एक बात और, पाश्चन श्रेणी किस भाग में आता है प्यारे बच्चों? पाश्चन श्रेणी जो होती है वो अवरक्त भाग में आता है। किस भाग में आता है प्यारे बच्चों? अवरक्त भाग में। पाश्चन श्रेणी किस भाग में आता है? अवरक्त भाग में आता है। तो चलिए पाश्चन श्रेणी के लिए हम क्या लिख लेते हैं, व्यंजक लिखते हैं। यहां ध्यान से देखिए, अब ये आपकी पहली श्रेणी थी लाइमन श्रेणी, ये आपकी दूसरी बामर श्रेणी, और तीसरी कौन सी आ गई प्यारे बच्चों, पाश्चन। अब पाश्चन श्रेणी के लिए हम जो तरंग दैर्घ्य यानी पाश्चन श्रेणी में जो विकिरणें आएंगी उनके तरंग दैर्घ्य का व्यंजक लिखेंगे। क्या व्यंजक होगा प्यारे बच्चों, एक बटे लैम्डा बराबर आर, यहां तक तो लिख लिए। अब एन वन का मान वही होता है जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है। किस कक्षा में कूद रहा है, तीन में, तो एन वन का मान यहाँ तीन हो जाएगा, एक बटे तीन का स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा, एक बटे एन टू का स्क्वायर। अब यहाँ एन टू का मान कितना होगा, यहाँ जो एन टू का मान होगा वो क्या होगा प्यारे बच्चों, एन टू का मान होगा तीन से ज्यादा, क्योंकि भाई तीसरे में कूद रहे हो तो तीसरे में से तो कूदोगे नहीं, चौथे से कूदोगे, पांचवें से कूदोगे, तो ये तीन, ये चार, ये पांच, ये छह, ये डॉट डॉट आगे इनफाइनाइट तक। ठीक, ये रही आपकी पाश्चन श्रेणी। कौन सी रही प्यारे बच्चों, पाश्चन श्रेणी। पाश्चन श्रेणी किस भाग में आता है, अवरक्त भाग में। किस भाग में आता है प्यारे बच्चों, अवरक्त भाग में। अब हम बात करेंगे चौथे श्रेणी की। चौथा श्रेणी क्या है प्यारे बच्चों आपकी, ब्रैकेट श्रेणी। कौन सी श्रेणी है, ब्रैकेट श्रेणी। चलिए ब्रैकेट श्रेणी क्या होता है, ध्यान से देखना। अब ब्रैकेट श्रेणी ये होता है, क्या ब्रैकेट श्रेणी क्या होता है प्यारे बच्चों, कि जब जब इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से कौन से ऊर्जा स्तर में कूदता है भैया, चौथे ऊर्जा स्तर में। कौन से ऊर्जा स्तर में कूदता है, चौथे। यानी जब इलेक्ट्रॉन आपका, आपका इलेक्ट्रॉन नहीं, हाइड्रोजन परमाणु का, किसी भी परमाणु का इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऊंचे ऊर्जा स्तर से, मतलब कहने का मतलब है पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें, नौवें, मतलब कोई भी ऊर्जा स्तर हो, चार से बड़ा होना चाहिए, चार से ऊंचा होना चाहिए बस। किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से अगर आप किसमें कूदोगे भैया, चौथे में कूदोगे, तो जो विकिरण उत्सर्जित होती है ना वो ब्रैकेट श्रेणी के अंतर्गत आती है। अब ब्रैकेट श्रेणी विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के किस भाग में आता है, एग्जाम में पूछ लिया, एक नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न बना प्यारे बच्चों कि विद्युत बताओ ब्रैकेट श्रेणी में प्राप्त विकिरण किस स्पेक्ट्रम में आता है या किस भाग में आता है, तो प्यारा सा जवाब लिखिएगा, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम के अवरक्त भाग में ब्रैकेट श्रेणी आती है। खत्म सवाल। ऐसे एग्जाम में आपसे पूछते हैं प्यारे बच्चों। तो भैया ब्रैकेट श्रेणी, चलो ब्रैकेट श्रेणी के लिए एक बार परिभाषा फिर से बोलते हैं। जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से चौथे ऊर्जा स्तर में संक्रमण करता है तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं वो किसमें आती है प्यारे बच्चों, वो ब्रैकेट श्रेणी के अंतर्गत आती है। ठीक, अब हम ब्रैकेट श्रेणी के लिए तरंग दैर्घ्य का क्या कर लेते हैं, व्यंजक लिख लेते हैं प्यारे बच्चों। चलिए एक बटे लैम्डा इक्वल टू are, ध्यान से देखिएगा। अब यहां पर एन वन का मान क्या होता है प्यारे बच्चों, एन वन का मान वो होता है जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है। किस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूद रहा है भैया, चौथे में। तो यहां हो जाएगा एक बटे चार का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर, जहां एन टू का मान क्या होगा, जहां एन टू बराबर पांच छ सात आठ, ये डॉट डॉट। तो प्यारे बच्चों ये रहा ब्रैकेट श्रेणी में प्राप्त जो विकिरण होती है उनके लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक। अब आपके पास एक श्रेणी और बची है जिसे हम कहते हैं फुंड श्रेणी। कौन सी श्रेणी कहते हैं प्यारे बच्चों, फुंड श्रेणी। तो आइए हम समझ लेते हैं फुंड श्रेणी। तो पांचवी श्रेणी की बात हम यहाँ पर कर लें, यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर स्पेस और बचा है। फुंड श्रेणी किसकी बात करते हैं प्यारे बच्चों, फुंड श्रेणी।
ध्यान से देखिएगा, फुंड श्रेणी क्या कहता है। फुंड श्रेणी क्या होती है कि भैया जब हाइड्रोजन परमाणु का, हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन ऊंचे ऊर्जा स्तर से किस ऊर्जा स्तर में कूदता है भैया, पांचवें। किस ऊर्जा स्तर में कूदता है, पांचवें। तो भैया जब पांचवें ऊर्जा स्तर में कूदता है तो जो विकिरणें उत्सर्जित होती हैं वो फुंड श्रेणी के अंतर्गत आती है। यानी कहने का मतलब है कि जब हाइड्रोजन परमाणु का कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊंचे ऊर्जा स्तर से कहां पे कूदता है भैया, पांचवें ऊर्जा स्तर में कूदेगा, तो जो विकिरणें उत्सर्जित होंगी वो फुंड श्रेणी के अंतर्गत आती है। अब हम फुंड श्रेणी के लिए व्यंजक प्राप्त करेंगे, ध्यान से देखिएगा। एन वन होता है जिस कक्षा में इलेक्ट्रॉन कूदता है, किस कक्षा में कूद रहा है, पांच, तो यहां पर पांच हो जाएगा। तो एक बटे लैम्डा बराबर आर, यहां हो जाएगा एक बटे पांच का स्क्वायर माइनस एक बटे एन टू का स्क्वायर। ध्यान से देखिए, जहां जो एन टू है वो छह होगा, सात होगा, आठ होगा, फिर डॉट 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 इनफाइनाइट हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो ये रहा फुंड श्रेणी के लिए तरंग दैर्घ्य का व्यंजक। फुंड श्रेणी भी किस भाग में आता है, अवरक्त भाग में आता है। तो याद करने का तरीका, फुंड ब्रैकेट और पाश्चन किस किस भाग में आता है, अवरक्त भाग में, ऊपर की तीनों श्रेणियां, और जो पहला होता है वो आपका पराबैंगनी भाग में, और बामर जो होते हैं वो दृश्य भाग में आता है प्यारे बच्चों। और प्रत्येक कक्षा की मैंने ऊर्जा लिखा है, दूसरे कक्षा की ऊर्जा माइनस तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, तीसरे कक्षा की ऊर्जा माइनस एक दशमलव पांच एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, चौथे की जीरो दशमलव आठ पांच इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है प्यारे बच्चों। और ध्यान से देखना, हमारी जो उत्तेजित अवस्था को क्या होता है कि दूसरे कक्षा से लेकर अनंत तक की कक्षाएं, दूसरे कक्षा से लेकर अनंत तक की कक्षाएं किस अवस्था में आती हैं, उत्तेजित अवस्था में आती हैं। यानी इलेक्ट्रॉन जब भी अपनी मूल वाली कक्षा को छोड़कर दूसरे में हो, तीसरे में हो, चौथे में हो, मतलब मूल कक्षा को छोड़कर चाहे जिस कक्षा में होगा तो हमेशा वो उत्तेजित अवस्था कहलाता है। प्यारे बच्चों, इस प्रकार आपकी जो है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम पूर्ण रूप से क्या होता है, कंप्लीट होता है। I hope कि आपको आज की क्लास जरूर समझ में आई होगी प्यारे बच्चों। उम्मीद करता हूं कि कहीं भी किसी भी प्रकार की समस्याएं नहीं रह गई होंगी पूरे टॉपिक में। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। और ये चैप्टर भी आपका शायद प्यारे बच्चों समाप्त हो गया है, अब केवल आपका नाभिक से रिलेटेड रह गया है। नाभिक पढ़कर जल्दी जल्दी से हम लोग आ जाएंगे ट्रांजिस्टर पर। ट्रांजिस्टर पढ़ने के बाद आपका ये पूरी physics कंप्लीट कर देंगे। जैसे ही प्यारे बच्चों पूरी physics कंप्लीट होगी तो आप लोगों का जब तक एग्जाम नहीं हुआ रहेगा तब तक मैं आपको एक एक सेट, एक एक सेट, दो दो दिन, दो दो दिनों में करके एक एक सेट मैं आपको उपलब्ध कराता जाऊंगा प्यारे बच्चों। तो वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए। Thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत।